केंद्र सरकार का कहना है कि देश में इस साल 11 करोड़ 27 लाख टन से अधिक गेहूं का उत्पादन होगा, जो एक रिकॉर्ड है। इतने तगड़े उत्पादन के बावजूद केंद्र सरकार 270 लाख टन से अधिक गेहूं की खरीद शायद ही कर पाए। सरकार ने खरीद लक्ष्य 342 लाख टन रखा है, लेकिन यह पूरा होता नहीं दिख रहा। वजह, किसानों को गेहूं के दाम खुले बाजार में एमएसपी से अधिक मिल रहे हैं। किसानों और कारोबारियों को उम्मीद है कि आने वाले दिनों में गेहूं के दाम घरेलू बाजार में बढ़ेंगे। गेहूं के दाम और कितने बढ़ सकते हैं और इस ट्रेड में क्या संभावनाएं हैं, यह रेगुलर जानने के लिए मोलतोल न्यूज एप्लीकेशन से जुड़े। ऐप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मोलतोल पर खबरों के साथ आपको लाइव प्राइस भी मिलेंगे।